हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग। दोस्तों मैं हूं आर्शम और स्वागत करता हूं Shivam study knowledge YouTube channel पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं class 12 Hindi का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक यानी padyansh। padyansh हम कैसे हल करें बोर्ड एग्जाम में, जो कि आपका बोर्ड एग्जाम में कितने 10 नंबर का padyansh पूछा जाता है। तो 10 नंबर के लिए आपको padyansh हल करना होगा और 10 नंबर जो प्रत्येक 5 क्वेश्चन पूछे जाते हैं padyansh में। padyansh में आपको 5 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, प्रत्येक क्वेश्चन आपका 2 नंबर का होगा। तो हमने gadyansh आपको हल करके बता दिया कि किस प्रकार से आपको हल करना है। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाकर आप जाकर वहां पर वो वीडियो भी देख सकते हैं। और हम अब बात करेंगे padyansh के बारे में। gadyansh और padyansh दोनों सेम रहता है, लेकिन दोनों में अलग अलग डिफरेंस रहते हैं दोस्तों। उसमें कवि का परिचय रहता है, उसमें लेखक का परिचय रहता है। तो padyansh को आज हम हल करने वाले हैं बिल्कुल नए तरीके से कि किस प्रकार से आप बोर्ड एग्जाम में यदि आप हल करेंगे बिना कुछ पढ़े, बिना कुछ पढ़े यदि आप हल करेंगे तो आपको बड़े आसानी से 10 नंबर दे दिए जाएंगे। तो संदर्भ जो आपका बोर्ड एग्जाम में संदर्भ सहित व्याख्या हम आपको बताएंगे कि संदर्भ किस प्रकार से लिखना है और व्याख्या किस प्रकार से करना है जो रेखांकित अंश की होती है। चलो मैं दिखा दूं पहले आपको। देखिए padyansh में आपका क्या पूछा जाएगा, आपका ये padyansh है दोस्तों, आप देख सकते हैं। और इसमें 5 क्वेश्चन आपका बोर्ड एग्जाम में इसी प्रकार से क्वेश्चन आपका 5 क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा। तो 5 क्वेश्चन जो पूछा जाएगा तो किस प्रकार से पूछा जाएगा मैं बताऊंगा। आपका प्रत्येक क्वेश्चन जो होता है 2 नंबर का होता है। तो padyansh देखिए, बापू के प्रति, बापू का प्रति ये चैप्टर का नाम है। और padyansh देखिए, पहले हम padyansh को पढ़ लेते हैं तब आपको आगे बताते हैं किस प्रकार से आपको हल करना है। देखिए, तुम मांसहीन तुम रक्तहीन हे अस्थिशेष, तुम अस्थहीन तुम शुद्ध बुद्ध आत्मा केवल, हे चिर पुराण हे चिर नवीन। तुम पूर्ण इकाई जीवन की जिसमें असार भव शून्य लीन, आधार अमर होगी जिस पर भावी की संस्कृति समासीन। तो ये एक प्रकार से padyansh है। और ये देखिए 5 क्वेश्चन पूछा गया है किस प्रकार से, तो एक प्रकार से हमने पढ़ लिया है। अब मैं हल करके आपको बता देता हूँ किस प्रकार से आपको हल करना है बोर्ड एग्जाम में यदि आ गया तो। देखिए class 12 Hindi 10 नंबर का पूछा जाता है, यानी आपको चाहे gadyansh हो चाहे padyansh हो। जो हाई स्कूल के छात्र होते हैं उनमें 7 नंबर का पूछा जाता है, लेकिन जो इंटर के छात्र होते हैं क्योंकि उनका जो पेपर होता है 100 मार्क्स का होता है और हाई स्कूल वालों का 70 मार्क्स का होता है, तो उसी के आधार पर जिस प्रकार से काम उस प्रकार से दाम होता है। तो 10 नंबर का padyansh और 10 नंबर का gadyansh पूछा जाता है। देखिए बिल्कुल आसान तरीका हम आपको बताएंगे, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। देखिए अब हम इसमें जो क्वेश्चन पहला आपका पूछा है, मैं क्वेश्चन आपको दिखा दूं किस प्रकार से आपका बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा। क्वेश्चन भी आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है यदि आप क्वेश्चन का आंसर देना चाहेंगे तो। देखिए क्वेश्चन देखिए, पहले क्वेश्चन मैं आपको दिखा देता हूं किस प्रकार से है। देखिए क्वेश्चन, क्वेश्चन आपका पहला है, उपयुक्त padyansh का शीर्षक और कवि का नाम लिखिए। यानी उपयुक्त padyansh और शीर्षक का कवि का नाम लिखना है, तो किस प्रकार से आप लिखेंगे ताकि आपको 2 नंबर इसमें मिल जाए। दोस्तों यदि आप में पांचों में से यदि आपने 3 का आंसर दे दिया और 2 को आपको नहीं आता है तो उसको छोड़ दिया, तब भी आपको 6 नंबर दिए जाएंगे। जो एग्जामिनर है वो आपको 6 नंबर दे देगा। तो ये आपको याद रखना है, आपको पूरा आपको कोशिश करनी कि पूरा से पूरा दे जाए, क्योंकि बहुत ही आसान है, इसमें ज़्यादा कुछ रहता नहीं है। मैं आपको दिखा देता हूँ। तो इसमें इसमें जो पहला पूछा गया था आपका, पहला जो पूछा क्या गया था कि उपयुक्त, उपयुक्त padyansh और उपयुक्त padyansh और लेखक का नाम बताइए। तो padyansh क्या, देखिए हम padyansh आपको दिखा देते हैं किस प्रकार से है। तो इसमें जो पहला पूछा गया था कि उपयुक्त padyansh और शीर्षक और कवि का नाम लिखना है, तो देखिए ये पद्यांश श्री सुमित्रा नंदन पंत द्वारा, ये पद्यांश श्री सुमित्रा नंदन पंत द्वारा रचित पंत द्वारा रचित बापू के प्रति शीर्षक कविता से उद्धृत है। यह कविता हमारी पाठ्यपुस्तक के काव्य विभाग से संकलित है। तो इस प्रकार से आपका पद्यांश का जो उपयुक्त गद्यांश और पद्यांश का नाम इसमें जुड़ गया। एक एक प्रकार से और भी होता है दोस्तों कि आपको समय बचाने के लिए दोनों तरीका अपनाया गया है। जो एग्जामिनर है वो आपको दोनों तरीका अपनाया है। अब बस आपने जैसे यहाँ पर लिख दिया एक पद्यांश श्री सुमित्रा नंदन पंत, तो यहाँ पर आपको ब्लैक पेन से या ब्लैक पेन से अंडरलाइन कर देना है, ब्लैक स्केच या ब्लैक पेन से आपको इसका अंडरलाइन कर देना है। तो मैं यहाँ पर रेड पेन का यूज करना हूँ, आपको बोर्ड एग्जाम में रेड पेन का यूज बिल्कुल भी नहीं करना है। देखिए तो यहाँ पर सुमित्रा नंदन पंत हो गया। चैप्टर का क्या नाम था? बापू के प्रति, और जो इसको लेखक है उसके जो कवि हैं सुमित्रा नंदन पंत जी हैं, काव्य विभाग से संकलित है। तो ये एक प्रकार से दो नंबर आपका हो गया। ये आपका यानी पाठ और चैप्टर का यानी पाठ और लेखक का नाम इसमें, पाठ और कवि का नाम इसमें बता दिया गया है। देखिए अब उसके बाद में क्या करना है आपको, उसके बाद में देखिए उपयुक्त पद्यांश और कवि का नाम लिखिए। इस प्रकार से आप एक प्रकार से और भी लिख सकते हैं, जैसे शीर्षक का नाम, शीर्षक का नाम क्या है दोस्तों, शीर्षक का बापू के प्रति। उसके बाद में कवि का नाम यहाँ पर लिख दीजिए, दो नंबर उसमें भी दे दिए जाएंगे। तो दोनों में आपको दोनों में ऑप्शन दिए हुए हैं, दोनों में जो आपको कंफर्टेबल लगे वो आप लगा दीजिएगा। अब उसके बाद में हम बात करेंगे रेखांकित अंश की व्याख्या के बारे में। तो देखिए रेखांकित अंश की व्याख्या किस प्रकार से, दूसरा जो क्वेश्चन है हमारा, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो रेखांकित अंश कौन सी है पद्यांश में, तो देखिए ये जो रेखांकित है, देखिए तुम पूर्ण तुम पूर्ण इकाई जीवन की जिसमें असार बहु शून्य लीन आधार अमर होगी जिस पर भावी की संस्कृति क्षमाशील। तो ये जो लंदन लाइन दोस्तों ब्लैक पेन से आपको दिख रही होगी, ये जो डंडी पारी हुई है, इसी को हम कहते हैं क्या, क्या कहते हैं दोस्तों, इसको रेखांकित अंश कहते हैं। तो इसकी हमें व्याख्या करनी है, तो किस प्रकार से करेंगे पद्यांश का है, तो देखिए इसका भी हमने उत्तर सटीक लाया हुआ है। बस आपको देखना क्या है बोर्ड एग्जाम में कि आपको बोर्ड एग्जाम में ये पता होना चाहिए कि आपको कितना, यानी आपको कितना वो आता है, चैप्टर का नाम और कवि का नाम आपको पता है तो आपके लिए बहुत ही आसान हो जाता है पद्यांश को हल करने के लिए। देखिए दूसरा जो है रेखांकित अंश की व्याख्या देखिए किस प्रकार से है। हे बापू जैसी जीवन मुक्त, देखिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपका, यहीं पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि एग्जामिनर आपका माइंड टेस्ट यहीं से करता है। देखिए हे बापू जैसी जीवन मुक्त यौगिकों की दशा होती है वैसे ही दशा आपकी भी है, तुम्हें मानव जीवन की पूर्णता ब्रैकेट में चरम आदर्श निहित है जिसमें अर्थात पूर्णता में विश्व की समस्त असारता लीन हो जाएगी। आशा यह है कि संसार तुम्हारे मार्ग पर चलकर, तुम्हारे मार्ग पर चलकर अपना खोखलापन दूर करके मानव जीवन की चरम सार्थकता को प्राप्त करेगा। तुम जिन सिद्धांतों के आधार पर खड़े हो वह अमर है, स्वस्थ है, इसलिए भविष्य की मानव संस्कृति सस्वस्थ है, इसलिए भविष्य की मानव संस्कृति को तुम्हारे ही आदर्शों पर खड़ा होना पड़ेगा। अर्थात आपके द्वारा दिए गए विचार और ज्ञान ही मानव जाति के लिए आधार होंगे। जो इसमें पद्यांश बताया गया है कि तुम पूर्ण पूर्ण इकाई जीवन की जिसमें असार भूषण लेन, तो ये गांधी जी ने बताया कि यह हे बापू जैसी जीवन मुक्त यौगिकों की दशा होती वैसे ही दशा आपकी भी है, यानी गांधी जी के बारे में भविष्य बताया गया है। तो इस प्रकार से है। उसके बाद में तीसरा जो क्वेश्चन है मैं दिखा देता हूँ आपको। तीसरा जो क्वेश्चन क्या है, कौन हड्डियों का ढांचा मात्र प्रतीत है, यानी कौन हड्डियों का ढांचा जो है मात्र प्रतीत होते हैं। तो देखिए किस प्रकार से है, इसका भी तीसरा क्वेश्चन है, ज़्यादा बड़ा बड़ा नहीं होता इसमें पद्यांश में, बेसिकली आपको दो नंबर दिए जाते हैं। देखिए गांधी जी देखने में हड्डियों का ढांचा मात्र प्रतीत होते हैं, गांधी जी के बारे में ये बताया जा रहा है, यहाँ पर का आपका थोड़ा ये हो गया, उसके बाद में आपका प्रश्न का ही उत्तर हो गया, यानी सॉरी आपका यहाँ पर उत्तर जो है प्रश्न, जो प्रश्न आपका पूछा गया था यही आपका उत्तर यहाँ पर बन गया, ये इतना इतना यहाँ पर आपका ये उत्तर बन गया। यहाँ पर सिर्फ गांधी जी को आपको लगा देना है, तीसरे का राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद में चौथा नंबर जो क्वेश्चन है, देखिए चौथा नंबर मैं बता दूँ कौन सा क्वेश्चन हिंदी का पद्यांश का। देखिए गांधी जी को कवि ने चिर पुराण तथा चिर नवीन क्यों कहा, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखिए तो इस पर देखिए गांधी जी को शुद्ध ज्ञान स्वरूप आत्मा अर्थात आत्मस्वरूप होने के कारण, आत्मस्वरूप होने के कारण कवि ने चिर पुराण तथा चिर नवीन इसलिए कहा। ये देखिए नवीन कहा है, किस प्रकार से नवीन कहा। देखिए तो गांधी जी को शुद्ध ज्ञान यानी शुद्ध ज्ञान और आत्मा अर्थात स्वरूप होने के कारण कवि ने चिर पुराण तथा चिर नवीन कहा है। तो ये आपका चौथे का राइट आंसर हो गया। आपको इसी प्रकार से आपको जो होता है गद्यांश में क्या होता है, गद्यांश में आपको राइट आंसर उसी में पद्यांश में दे दिया जाता है, लेकिन पद्यांश में आपको सिर्फ रेखांकित अंश की व्याख्या करनी होती है, उसका राइट आंसर आपको यही में मिल जाता है पद्यांश में ही। उसके बाद में पांचवा है, गांधी जी के आदर्शों पर भविष्य में किसे खड़ा होना पड़ेगा, यानी जो गांधी जी है इसके आदर्शों पर भविष्य में किसे खड़ा पड़ा, खड़ा होना पड़ेगा, ये आपको बताना है। तो देखिए किस प्रकार से है। पांचवा क्वेश्चन देखिए, पांचवा क्वेश्चन का राइट आंसर मैं बता दूं, गांधी जी के आदर्शों पर भविष्य को मानव संस्कृति यानी जो मानव संस्कृति है इस पर खड़ा होना पड़ेगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो पांच ये क्वेश्चन था, पांचों को हमने हल कर दिया। आप देख सकते हैं ज़्यादा कुछ बड़ा नहीं इसमें, सिर्फ इसमें तीन क्वेश्चन आपका छः नंबर यहाँ पर दिला दिया गया। उसके बाद में रेखांकित अंश हो गया, उसके बाद में कवि और जो लेखक कवि और चैप्टर का जो नाम था वो आपने रेखांकित अंश कर दिया। तो आपका चार और छः दस नंबर आपका यहाँ पर कंप्लीट हो गया। तो हमने आपको दस नंबर कंप्लीट कराकर आप देख सकते हैं बहुत ही आसान तरीका है। यदि आप यदि आप घर पर प्रैक्टिस करेंगे दोस्तों, ये घर पर आप प्रैक्टिकली करेंगे तो आपको एक अनुभव हो जाएगा कि किस प्रकार से बोर्ड एग्जाम में देना है। देखिए class 12 हिंदी संदर्भ सहित व्याख्या, यानी संदर्भ आपका क्या होगा, यही होगा। पहला आपका हो गया कि ये पद्यांश जिस प्रकार से इसमें आप जो सबसे ज़्यादा चर्चित है, मैं आपको बता दूँ दोस्तों, आप यही वाला कीजिए कि है पद्यांश, यह पद्यांश श्री सुमित्रानंदन पंत द्वारा रचित बापू के प्रति शीर्षक कविता से उद्धृत है। ये वाला पढ़-, पढ़ने में दोस्तों जो एग्जामिनर है, एग्जामिनर को भी एक वो लगता है, और आप सिंपल से लिख देंगे तो सिंपल में मज़ा नहीं आएगा, तो आपको ये वाला लिखने में कंफर्टेबल। उसके बाद में दूसरे वाले में जो है रेखांकित अंश की व्याख्या, रेखांकित अंश की व्याख्या आपको बहुत ही सही तरीके से करना होगा। यदि आप दोस्तों मैं बता दूं, यदि आप बोर्ड एग्जाम में पेपर देने वाले हैं तो आपको हिंदी का जो है सबसे इंपॉर्टेंट है, हिंदी ही आपसे स्टार्ट होता है पेपर देने से पहले, जो हिंदी का ही सिलेबस से स्टार्ट होता है आपका पेपर। तो हिंदी की तैयारी इतनी ज़बरदस्त कीजिए कि बोर्ड एग्जाम में आप 95 प्लस मार्क ला ही कर छोड़े, क्योंकि 100 मार्क्स का पेपर होता है। यदि आप 95 भी लाए तो आप समझ लीजिए कि बोर्ड एग्जाम की तैयारी अच्छे से किए थे, क्योंकि बोर्ड एग्जाम की तैयारी के लिए सब करना होगा आपका। तो संदर्भ सहित हमने व्याख्या आपको बता दिया है कि संदर्भ सहित व्याख्या किस प्रकार से करना है। 10 नंबर पक्का हो जाएगा यदि आप इस प्रकार से। बिल्कुल आसान तरीका, हमने आपको आसान तरीका भी बता दिया।
पद्यांश आपका कुछ इस प्रकार से बोर्ड एग्जाम में पूछा जाएगा और पांच क्वेश्चन इस प्रकार से आपके पूछे जाएगा। दो क्वेश्चन तो कंपलसरी है, सभी में पूछा जाता है दो क्वेश्चन, उपयुक्त पद्यांश और शीर्षक और कवि का नाम, रेखांकित अंश की व्याख्या। तो ये दो क्वेश्चन जो है कंपलसरी। उसके बाद में तीसरा क्वेश्चन आपके ये पद्यांश से रिलेटेड आ जाएंगे, यानी जो पद्यांश है इससे आपसे रिलेटेड आ गया जाएगा तीसरा क्वेश्चन। छः नंबर यहाँ पर हो जाएगा, दो नंबर वहाँ पर, कंप्लीटली टेन नंबर कंप्लीट, और बिल्कुल आसान तरीका। तो I hope ये पूरा वीडियो आपको पसंद आया। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद। पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए।